सरकार ने चावल निर्यातकों को राहत देते हुए अब टूटे चावल का निर्यात 30 सितंबर तक करने की इजाज़त दे दी है। 8 सितंबर को सरकार ने टूटे चावल के निर्यात पर बैन लगा दिया था और चावल की कुछ किस्मों के निर्यात पर 20 फीसदी शुल्क भी लगाया था। निर्यात पर प्रतिबंध लगाने के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन में कहा गया था कि प्रतिबंध आदेश से पहले जहाज पर टूटे चावल की लोडिंग शुरू हो गई है, शिपिंग बिल दायरा किया जा चुका है या जहाजों ने पहले ही भारतीय बंदरगाहों पर लंगर डाल दिया है। ऐसे मामलों में 15 सितंबर तक निर्यात किया जा सकेगा, लेकिन अब इस समय सीमा को 15 सितंबर से बढ़ाकर 30 सितंबर कर दिया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक टूटे चावल के निर्यात की समय सीमा बढ़ाने के लिए मंगलवार को डीजीएफटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सरकार के फैसले का स्वागत करते हुए जानकारों का कहना है कि सरकार के इस कदम से बंदरगाहों पर अटके टूटे चावल के कार्गो को क्लियर करने में मदद मिलेगी। Bureau report, market times TV.